दोस्तों आप सभी को राम राम। बात करेंगे कल के stock market के बारे में और पहले बात कर लेते हैं कि आज मोमेंटम कैसा रहा। तो मैंने आपको बताया था कि मार्केट कहीं पे भी खुलता है, निगेटिव भी खुलता है या फ्लैट ओपन होता है, तो आपको करना क्या है, आपको सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी पे जाना है। दोनों चीज़ें बताई थी कौन-कौन से टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो आपको निफ्टी बैंक में भी वो टारगेट देखने को मिला। पहले निफ्टी बैंक काफ़ी तेज़ी से नीचे गया, जबकि 100 पॉइंट अप खुला था, वहाँ 300-400 पॉइंट आपको देखने को मिले और काफ़ी देर तक 10 से 15 मिनट तक आपको वो मोमेंटम बिल्कुल क्लियरिटी के साथ मिला। सेम निफ्टी में भी 60-70 पॉइंट अगर आपको मिल गए तो उससे अच्छी बात नहीं है, क्योंकि उसके बाद आपको ट्रेड भी नहीं करना है। लेकिन अगर आप कोशिश करो कि अगर आपके, अगर आप अपना ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखो तो मैक्सिमम अगर आपके देखिएगा 11 बजे से पहले के ट्रांजैक्शन हो चुके हैं, यानी ट्रेड जो प्रॉफिटेबल हैं 11 बजे से पहले, और उसके बाद अगर आपने ऐप को बंद कर दिया है तो आपके वो सबसे प्रॉफिटेबल ट्रेड रहे हैं अगर वो 11 बजे से पहले आपने किए हैं, क्योंकि उस समय क्लियरिटी होती है कि पहला मूव आप देखिएगा एनालिसिस के बेसिस पे, सेटअप के बेसिस पे पकड़ सकते हैं। उसके बाद stock market में हो सकता है 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे कोई इन्फॉर्मेशन आ जाए या फिर कोई इन्फॉर्मेशन आने वाली हो, तब मार्केट का सिनेरियो थोड़ा सा प्रेडिक्ट करने के लिए आपको लगातार कंप्यूटर पे बैठना होता है। तो इसलिए ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब बात करते हैं कल के लिए। तो कल के लिए अगर आप देखेंगे तो अभी गिफ्ट निफ्टी अगर आप चेकआउट करेंगे तो चौबीस एक सौ साठ पे देखने को मिल रहा है और ये माना जा रहा है कि काफ़ी बढ़िया यहाँ पे ओपनिंग हो सकती है according to this particular movement. यानी कि जो करंट सिनेरियो है कि यहाँ पे जो गिफ्ट निफ्टी अगर यहीं जहाँ पे इस समय देखने को मिल रहा है यहीं पे क्लोज होता है तो कल आपको पॉजिटिव ओपनिंग देखने को मिलेगी, अच्छी पॉजिटिव ओपनिंग देखने को मिलेगी। बट the thing is कि कल भी आपको सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी वर्क करेगी, क्योंकि ऊपर कॉल राइटर बैठे हुए हैं, 24,100 पे भी कॉल राइटर बैठे हुए हैं और 53,200 पे भी देखिएगा कॉल राइटर बैठे हुए हैं निफ्टी बैंक पे। तो कॉल राइटर ऊपर बैठे हुए हैं तो वो एक बार तो मार्केट को थोड़ा सा नीचे धकेलेंगे और वो बेस्ट पार्ट है, क्योंकि आप एटलीस्ट कम से कम एक्सट्रीमली ओवरबॉट जोन में ऐसी स्कैल्पिंग करोगे तो ये चीज़ आपको नहीं भूलनी है। फिर अगर आप देखेंगे, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी भी बॉन्ड मार्केट ग्लोबली, ग्लोबल का बॉन्ड मार्केट देखेंगे क्लियरिटी के साथ आप देखोगे तो यहाँ पे ऊपर है कनाडा का 1% है, फिर इसके अलावा फ्रांस का 1.21% है, यूके का 1.7% है और जितने भी बॉन्ड मार्केट हैं यूरोजोन के वो बहुत ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग, अ, अ, देखिएगा जोन के साथ सस्टेन कर रहे हैं अपनी मोमेंटम को, अपनी ग्रीनरी को, मोमेंटम को। और मार्केट एक्सट्रीमली जब ओवरबॉट है और तब बॉन्ड मार्केट अप है तो आपको सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी में बहुत बढ़िया मजा आएगा। क्योंकि अगर आपने देखा होगा आज अचानक से तिरपन एक सौ अस्सी से निफ्टी बैंक अचानक से 500 पॉइंट नीचे आ गया था और रेड हो गया था, जस्ट 20 मिनट में ऐसा हुआ था। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसे मोमेंटम ही आपको देखेगा मिलते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि गोल्ड के प्राइसेस भी काफ़ी अच्छे अप हैं, आप देख सकते हो। फिर आप देखेंगे सिल्वर के प्राइस भी अप हैं और क्रूड के प्राइसेस तो कंटिन्यूसली अप हो रहे हैं। और क्रूड ऑयल तेज़ी से अप इसलिए हो रहा है क्योंकि आपको पता है कि इन्वेंट्री की शॉर्टेज है। तो जब तक ये सिनेरियो देखने को मिल रहा है कि इन्वेंट्री की शॉर्टेज है, कमोडिटी के प्राइस अप हैं, डॉलर आपका 106 के पास खड़ा हुआ है, बॉन्ड आपका ग्रीन है, तब तक ये सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी आपके लिए बेटर रहेगी 9:15 से 9:45 के बीच में, अगर मार्केट पॉजिटिव खुल रहा है तो। तो इसलिए आप देख सकते हैं कि अभी ग्लोबल मार्केट तो मैं नहीं कहूँगा ऐसा बहुत बड़ा डायरेक्शन दे रहा हो, और इस पर आपको जाना भी नहीं है जब तक ये 400-500 पॉइंट का कोई मोमेंटम ना दे, या प्लस में या माइनस में। तो इसलिए आपको फोकस करना है, पहले डॉलर इंडेक्स देख लीजिएगा, ये अभी तक खड़ा हुआ है 106 के पास। जब तक ये खड़ा रहता है तब तक ये बेस्ट पार्ट है कि आप अपने ऊपर के लेवल पे सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी लगा सकते हैं। तो अब देखते हैं, देखिएगा कितना चौबीस हज़ार चवालीस पे देखिएगा निफ्टी क्लोज हुआ है। तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स अगर अब माने गिफ्ट निफ्टी से कंपैरिजन करें कि जो गिफ्ट निफ्टी का मोमेंटम है वो अगर ऐसा ही रहता है, जस्ट ऐसा ही रहता है, तो आप पॉजिटिव खुलोगे। तो पॉजिटिव खुलोगे तो पहला सपोर्ट ही बन जाएगा चौबीस हज़ार, और ये टूटता है तो तेईस नौ सौ चालीस तक के दर्शन आपको हो सकते हैं। तो ये तो हो गया निफ्टी में आपका मोमेंटम। और अगर बात हो रही है निफ्टी बैंक की, तो निफ्टी बैंक में अगर एच डी एफ सी बैंक और आई सी आई सी आई बैंक रुक गए हैं तो आपको 52 देखिएगा 560 के लेवल, और ये टूटेगा जिस दिन, उस दिन आपको देखिएगा 52 280 के लेवल भी देखने को मिलेंगे। अब कहने वालों को याद रखना चाहिए कि निफ्टी बैंक जिस मोमेंटम से भाग रहा है, एक गलती पे निफ्टी बैंक उसी मोमेंटम से नीचे जाएगा। इस चीज़ को मत भूलिएगा, ये हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है, एक्सपीरियंस से आपको बताया जा रहा है। राम राम।